प्रिय छात्र छात्राओं, आज हम अपने BA part 1st के पहले पेपर प्राचीन भारत के इतिहास के अंतर्गत मौर्योत्तर काल के अंदर पुष्यमित्र शुंग के बारे में चर्चा करेंगे। मौर्य साम्राज्य सम्राट अशोक के समय अपने प्रखर पर था, अपने चरमोत्कर्ष पर था और मौर्य प्रकाश, मौर्य प्रशासन या मौर्य साम्राज्य बहुत विशाल व विस्तृत हो चुका था। किंतु अशोक की मृत्यु के साथ ही मौर्य साम्राज्य का जो सूर्य था वो अस्ताचल की ओर जाने लगा। मौर्य साम्राज्य की प्रखरता और तिमिर तिरोहित होकर कांतिहीन हो गई और विशाल साम्राज्य का जो दैदीप्यमान दिवाकर है वो एक सौ सतासी ईसा पूर्व में अस्ताचल में चला गया। अशोक के मृत्यु के बाद ही सत्ता का विकेंद्रीकरण होने लगा, पाटलिपुत्र का गौरव समाप्त होने लगा और साथ ही भारत की राजनीतिक एकता भी खंडित होने लगी। अब हिंदू कुश से कर्नाटक और बंगाल तक एक राजवंश का शासन नहीं रहा और देश के उत्तर पश्चिमी मार्गों से विदेशी आक्रमण होने लगे, जिनके कारण कई क्षेत्रों पर विदेशी आक्रांताओं का अधिकार स्थापित हो गया। निर्बल और निकम्मे मौर्य शासक केंद्रीय शक्ति की इस विकेंद्रीकरण को नहीं रोक पाए और सबसे शक्तिहीन और निर्बल शासक रहा बृहदत्त, जिसको उसके सेनापति पुष्यमित्र के द्वारा मौत के घाट उतार दिया गया। इस घटना की, की जानकारी हमें हर्षचरित से भी मिलती है। पुष्यमित्र शुंग के बारे में हमें कई सारे साहित्यिक स्रोतों से जानकारी मिलती है, जिनमें है पतंजलि का महाभाष्य, पुराण, बाणभट्ट का हर्षचरित, बौद्ध महायान ग्रंथ, दिव्यावदान, ललित विस्तार, मंजूश्री मूलकल्प, तारा तारानाथ द्वारा लिखित बौद्ध धर्म का इतिहास और इनके अतिरिक्त अभिलेखीय साक्ष्य में खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख और गौतमी वलश्री की नासिक अभिलेख प्रशस्ति, जिसमें गौतमी पुत्र शातकर्णी का उल्लेख है, और रुद्रदामन का गिरनार अभिलेख, इन सबसे हमें इन पुष्यमित्र शुंग के बारे में जानकारी मिलती है। इनके अतिरिक्त पाणिनि की अष्टाध्यायी, गार्गी संहिता, कालिदास की मालविकाग्निमित्र, बाण का हर्ष चरित्र, इन सबसे भी हमें पुष्यमित्र शुंग के बारे में जानकारी मिलती है। महर्षि पतंजलि के अनुसार शुंग वंश के संस्थापक पुष्यमित्र शुंग ने अंतिम मौर्य शासक बृहदत्त का वध किया और वह बृहदत्त का सेनापति था। उसने अपने शासक का वध एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में किया और वह गद्दी पर बैठ गया। पुराणों के अनुसार पुष्यमित्र शुंग एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में गद्दी पर बैठा और कुछ इतिहासकार उसके राज्यरोहण के काल एक सौ सतासी ईसा पूर्व मानते हैं। इस तरीके से हम ये देखते हैं कि पुष्यमित्र शुंग के द्वारा एक नए वंश और एक नए काल की शुरुआत की गई। पुष्यमित्र के बारे में हमें बहुत सारे उस समय के सिक्कों से भी, यूनानी सिक्कों से भी हमें जानकारियों का उल्लेख मिलता है। शुंग कौन थे इसको लेकर के इतिहासकारों में एक मतभेद है, क्योंकि सभी शासक मित्र शब्द का प्रयोग करते थे और मित्र शब्द का समन्वय मित्र शब्द से माना गया और मित्र शब्द का अर्थ है सूर्य। और इस प्रकार यह माना गया कि शुंग सूर्य के उपासक थे, इसलिए वो पारसी थे। किंतु अधिकांश इतिहासकार शुंगों को पारसी ना मानकर ब्राह्मण मानते हैं। हालाँकि दिव्यावदान में पुष्यमित्र को मौर्य बताया गया, किंतु यह तथ्य सही नहीं हो सकता, क्योंकि अगर पुष्यमित्र मौर्य होता तो उसे उसका नाम मौर्य वंशावली में अवश्य होता। इसलिए अधिकांश इतिहासकारों की धारणा यह है कि वह ब्राह्मण था और साहित्यिक सामग्री भी इसकी पुष्टि करती है। चाहे वो पाणिनि की अष्टाध्यायी हो, पतंजलि का महाभाष्य हो, गार्गी संहिता का युग पुराण हो, या कालिदास की रचना मालविका अग्निमित्र हो, पुराण व बाण का बाणभट्ट का हर्षचरित्र हो, सभी में पुष्यमित्र को ब्राह्मण बताया गया है। और कुछ इतिहासकारों ने पुष्यमित्र और उसके उत्तराधिकारियों को बैम्बिक वंशीय बताया है।
और अगर उन्हें बैम्बिक वंशीय भी माना गया तो बैम्बिक वंशीय ब्राह्मण थे, क्योंकि बैम्बिक कश्यप गोत्रीय ब्राह्मण थे। मालविका अग्निमित्र में पुष्यमित्र के पुत्र अग्निमित्र को बैम्बिक वंशीय बताया गया है। इस तरीके से कश्यप गोत्रीय बैम्बिक ब्राह्मण माना गया है और हरिवंश पुराण से भी इसकी पुष्टि होती है और आश्वालायन के गृह सूत्र के आधार पर कीथ और मैकडॉनल्ड के ने भी यह मत प्रतिपादित किया है कि शुंग आचार्य होते थे और प्राचीन भारत में आचार्य सिर्फ ब्राह्मण ही होते थे। और पतंजलि पुष्यमित्र को पतंजलि पुष्यमित्र के राजपुरोहित थे और उन्होंने एक स्थान पर ब्राह्मण राज्य को सर्वोत्कृष्ट राज्य बताया है। और यदि पुष्यमित्र ब्राह्मण नहीं होता तो पतंजलि ब्राह्मण राज्य को श्रेष्ठ नहीं बताते। इतिहासकार के पी जायसवाल ने पुष्यमित्र को मौर्य वंश के राजपुरोहित का पुत्र बताया है। इन सब तथ्यों तथ्यों से सिद्ध होता है कि पुष्यमित्र संभवतः भारद्वाज गोत्र का था। पाणिनि और आश्वालयन सूत्र में शुंगों का गोत्र भारद्वाज ही बताया गया है। डॉक्टर राजबली पांडे भी पुष्यमित्र को ब्राह्मण मानते हैं और इसके लिए वो कहते हैं कि शुंग वंश का प्रथम प्रतापी शासक, जो कि बृहदत्त का प्रधान सेनापति भी रह चुका था, ब्राह्मण वंश का ही था। इसी तरीके से तारानाथ ने भी शुंगों को ब्राह्मण माना है। हरिवंश पुराण में उल्लेखित अश्वमेध यज्ञ की घटना भी पुष्यमित्र को ब्राह्मण सिद्ध करती है। शुंग भिलसा अर्थात विदिशा से अधिक संबंधित थे। यह स्थान मध्य भारत का है और कुछ विद्वानों का मानना है कि शुंग मौर्य काल में विदिशा में ही निवास करते थे, मौर्यों के पुरोहित थे। किंतु जब अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया तो शुंग मौर्य शासकों के राजपुरोहित नहीं रहे। इसीलिए शायद उन्होंने अपना शास्त्र व्यवसाय त्याग कर शस्त्र व्यवसाय को अपना लिया और मौर्य सेना में उच्च पदों पर आसीन हो गए। और इसके लिए डॉक्टर राजबली पांडे कहते हैं कि व्यवसाय परिवर्तन कोई नवीन घटना नहीं थी, क्योंकि परशुराम, द्रोणाचार्य और अश्वत्थामा के ऐसे दृष्टांत विद्वान हैं, विद्यमान हैं, जिनसे ये स्पष्ट होता है कि राष्ट्र और धर्म जब भी संकट में हो तो ब्राह्मण शस्त्र धारण करने के अधिकारी हैं। इसी तरीके से कई ब्राह्मण सेनापतियों का हमें उल्लेख मिलता है, जैसे सिकंदर जब वापसी यात्रा में सिंध जा रहा था तो सिंध के सशस्त्र ब्राह्मणों से उसे संघर्ष करना पड़ा था। इसलिए उस काल में ब्राह्मण सेनापति होना और उसका शस्त्र उठाना कोई बड़ी बात नहीं थी। इस तरीके से पुष्यमित्र शुंग के द्वारा ब्राह्मण वंश की शुरुआत की गई और पुष्यमित्र ने रक्त से प्राप्त राज्य, रक्त से राज्य को प्राप्त किया और रक्त से ही उसको बनाए रखा। अर्थात राजसत्ता को अपने सैन्य बल के, अपने भुजबल से उसने प्राप्त किया और जो राजसत्ता के गौरव और शासन की जो स्थिति गिर गई थी, उस गौरव को और उस शासन की साख को पुनर्स्थापित करने का कार्य पुष्यमित्र शुंग के द्वारा किया गया। पुष्यमित्र शुंग ने अपनी सेना और बुद्धि के बल पर पुनः राजनीतिक एकता स्थापित करने का प्रयास किया और यूनानी आक्रमणकारियों को आगे रोकने से, आगे बढ़ने से रोका। जैसे यवन सेनापति दमित्र के साथ एक सौ नवासी अट्ठासी ईसा पूर्व में उसका संघर्ष हुआ। एक सौ सतासी में दमित्र को पाटलिपुत्र छोड़ना पड़ा और उसके बाद एक सौ सतासी में ही पुष्यमित्र ने शुंग वंश की सत्ता को स्थापित किया और पाटलिपुत्र पर अधिकार करते ही उसने आसपास के प्रांतों को भी संगठित करना प्रारंभ किया। प्राची, कौशल, वत्स और अवंती जैसे राज्यों को उसने अपने राज्य में शामिल करने का कार्य किया और केंद्रीय शक्ति को दृढ़ता और मजबूती प्रदान करने के लिए पुष्यमित्र ने अब अवंती राज्य अपनी जो राजधानी है उसने वो विदिशा को अपने राज्य की दूस, दूसरी राजधानी बनाया और अपने साम्राज्य को मजबूत करने का कार्य पुष्यमित्र शुंग के द्वारा किया गया। पुष्यमित्र शुंग ने अहिंसा विरोधी नीति अपनाई और स्वयं को राजा उद्घोषित करते हुए अश्वमेध यज्ञ किया और उत्तर भारत के अधिकतर हिस्सों पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया।
शुंग राज्य के शिलालेख पंजाब के जलंधर में मिलते हैं और दिव्यावदान के अनुसार वह उसका उस, उसका जो राज्य था उसमें सांगला यानी कि वर्तमान में सियालकोट तक उसका राज्य विस्तृत हो गया था। और पुष्यमित्र शुंग ने ना सिर्फ मौर्य साम्राज्य का अंत किया बल्कि एक तरीके से बौद्ध धर्म का भी भारत में अंत किया और हिंदू धर्म को पुनर्स्थापित करने का कार्य पुष्यमित्र शुंग के द्वारा किया गया। पुष्यमित्र की उपलब्धियों के बारे में हम अपने अगले लेक्चर के अंतर्गत बात करेंगे।